इन डॉक्टरों की हैसियत क्या है? हमारे प्यारे रसूल के आगे इन डॉक्टरों की हैसियत क्या है? मैं तो पूछता हूं, औकात क्या है? हमारे रसूल ने फरमा दिया, वो खत्म हो गई बात, मसला खत्म। ऊ आ चू पा ये सब करने का ही नहीं।
अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आपने भी एक हदीस के बारे में सुना होगा जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कलौंजी में मौत के सिवा सब बीमारियों की दवाई है। ये हदीस हम सब जानते हैं और हम में से बहुत सारे लोग कलौंजी खाते हैं एंड उसका ऑयल यूज़ करते हैं जस्ट because of this हदीस। और अभी मैंने भी कुछ टाइम पहले कलौंजी लेना शुरू किया था और मैंने इस हदीस पर एंड कलौंजी पर रिसर्च करी और मुझको जो मिला उसको जानकर आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन उससे पहले हमारे जो जोकर्स एच मुस्लिम्स हैं उनके क्वेश्चन सुनते हैं कि वो लोग इस हदीस पर क्या राय रखते हैं, और उसके बाद मैं आपको सैकड़ों scientific peer reviewed papers and doctors दिखाऊंगा एंड इस हदीस का करेक्ट मतलब भी एक्सप्लेन करूंगा। फिर आप लोग डिसाइड करिएगा कि ये जोकर्स की आप मानोगे या रिसर्चेस की एंड डॉक्टर्स की। क्लिप सुने पहले इनकी।
रसूलुल्लाह फरमाते हैं, सुनन इब्ने माजा की हदीस नंबर 3446 है, बल्कि आपको और भी अहदीस मिल जाएगी, ये देखिए। तो भाई अगर कलौंजी में हर मर्ज का इलाज है, अब हर मर्ज में सारे मर्ज आ जाते हैं। आप उसको कैंसर ले लीजिए, इन्फेक्शन ले लीजिए, कोई भी बीमारी आप नाम ले लीजिए, उन सब बीमारियों का इलाज एक मात्र एक कलौंजी में है। तो कलौंजी खाइए, दवा खाने की जरूरत क्या है? डॉक्टरों के पास जाके अपना आ, इलाज कराने की, वहां पे अपने पैसे बर्बाद करने की, भागम दौड़ी करने की, और जो बीमार है उसको परेशान करने की जरूरत ही क्या है?
तो पहले तो जो ये बात कही जा रही है कि हॉस्पिटल जाना बंद कर दो, डॉक्टर्स के जाना बंद कर दो और सिर्फ और सिर्फ कलौंजी खाओ क्योंकि रसूलुल्लाह ने कहा है तो सिर्फ कलौंजी खाओ, तो इसका एक छोटा सा जवाब दे देता हूं। खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सुनन अबी दाऊद 3855 नंबर हदीस में कि मेडिकल ट्रीटमेंट लो, मेडिकल ट्रीटमेंट करो, क्योंकि अल्लाह ने जितनी बीमारियां उतारी हैं उनके साथ साथ उनकी दवा भी उतारी है। यानी जितनी बीमारियां अल्लाह ने बनाई हैं साथ ही साथ में उनका ट्रीटमेंट, उनकी दवाई भी बनाई है। इसी वजह से मेडिकल ट्रीटमेंट लो। तो खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेडिकल ट्रीटमेंट लेने का ऑर्डर दे के गए हैं। तो ये कहना कि मुसलमानों को हॉस्पिटल जाना बंद कर देना चाहिए, डॉक्टर्स के जाना बंद कर देना चाहिए, ये बात ही अन इस्लामिक हो जाती है, क्योंकि जब खुद रसूल अल्लाह ने कह दिया मेडिकल हेल्प ले सकते हो, मेडिकल ट्रीटमेंट ले सकते हो, तो फिर बात ही खत्म हो जाती है। अब आ जाते हैं इस kalaunji hadees पर। तो पहली बात यह है कि इस हदीस में कहीं पर भी यह जिक्र नहीं है कि आपको और कोई दवाई खानी ही नहीं है, क्योंकि इस हदीस में यह नहीं बताया गया है कि आपको कितनी कितनी डोसेज में कलौंजी लेनी है। यानी अगर किसी को कैंसर है तो कितनी कलौंजी खाने से वो ठीक होगा, ये जिक्र नहीं है। सिर्फ इतना ही लिखा है कि कलौंजी में shifa है, लेकिन कौन से कौन से मरज में कितनी कितनी डोसेज लेनी है ये नहीं बताया गया है इस हदीस में।
और अभी मैं आपको कलौंजी पर साइंटिफिक स्टडीज भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इस हदीस को और एक्सप्लेन कर दूं मैं। अब मैं आपको इसी हदीस से यह बात साबित करता हूं कि कलौंजी हर जगह वर्क नहीं करेगी। यह बात भी इसी हदीस से साबित होती है कि कलौंजी हर चीज क्योर नहीं कर सकती है। यह बात भी इसी हदीस में लिखी है, क्योंकि इस हदीस में लिखा है कि मौत के सिवा सब बीमारियों की दवा है। यानी, अ, इसका मतलब यह हुआ, मान लो अगर एक शख्स है और उसको कैंसर है तो कलौंजी में कैंसर की दवा मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर उस शख्स की मौत ही कैंसर से होनी लिखी हुई होगी तो कलौंजी वहां वर्क नहीं करेगी, क्योंकि उसकी मौत ही कैंसर से लिखी हुई है। तो वो शख्स कितनी भी कलौंजी खा ले वहां कलौंजी वर्क नहीं करेगी, क्योंकि उसकी मौत लिखी ही कैंसर से है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर किसी और शख्स को कैंसर है और उसकी मौत कैंसर से होना नहीं लिखा है तो कलौंजी उस शख्स का कैंसर क्योर कर देगी, ठीक कर देगी। तो मौत के सिवा हर मर्ज की दवा है, इस सेंटेंस का मतलब ये हुआ कि अगर किसी शख्स की मौत शुगर से लिखी है तो वो शख्स शुगर से ही मरेगा, चाहे वो शख्स कितनी ही कलौंजी खा ले वहां कलौंजी वर्क नहीं करेगी, क्योंकि उसकी मौत ही शुगर से होना लिखी है। लेकिन ऑन the other hand kalaunji किसी और दूसरे शख्स की शुगर को ठीक कर सकती है, क्योंकि उसकी मौत शुगर से होना नहीं लिखा है, तो इसी वजह से उसकी शुगर जो है वो ठीक हो जाएगी। यानी कलौंजी में दवाई तो मौजूद है, लेकिन अगर आपकी मौत उसी बीमारी से होना लिखा होगा तो कलौंजी भी कुछ नहीं कर पाएगी, आप उसी मरज से मरोगे। लेकिन कलौंजी किसी दूसरे इंसान का वो मरज ठीक कर सकती है, क्योंकि उसकी मौत उस मरज से नहीं लिखी हुई होगी। तो कलौंजी हर जगह काम नहीं करेगी, ये बात भी इसी हदीस से साबित होती है। अब आ जाते हैं साइंस पर। क्या साइंस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को सपोर्ट करती है? तो चलिए देखते हैं। तो नाइजिला सटीवा, जिसको black seed and black cumin के नाम से भी जाना जाता है, तो साइंटिफिकली आज हमारे पास नाइजिला सटीवा पर हंड्रेड्स ऑफ रिसर्च पेपर्स मौजूद हैं।
Little pearls, but the pros are pretty high. It's called cumin. Get it cold pressed in little pearls. There's over 600 peer-reviewed studies on this oil. Incredible.
यानी साइंटिफिकली ब्लैक सीड को बहुत बैकिंग है। साइंटिफिकली आज हम जानते हैं कि ब्लैक सीड में, अ, थाइमोक्विनोन होता है, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। ब्लैक सीड के न जाने कितने बेनिफिट्स रिसर्चेज में पाए गए हैं। ब्लैक सीड ऑयल गैस्ट्रो प्रोटेक्टिव होता है, कार्डियो प्रोटेक्टिव होता है, ब्लड प्रेशर को लो करता है, न्यूरो प्रोटेक्टिव होता है एंड एंटी कैंसर होता है, एंटी शुगर होता है। लोगों ने अपनी शुगर ठीक करी है ब्लैक सीड से। And black seed oil depression and anxiety में वर्क करता है। मतलब इसके बेनिफिट्स इतने हैं और सैकड़ों पीयर रिव्यूड पेपर मौजूद हैं। एंड इवन डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हुए कहते हैं कि ब्लैक सीड प्रिटी मच हर उस समस्या को हैंडल करता है जो आप फेस कर सकते हो। क्लिप सुने।
And it's anti-gas. So in summary, black seed pretty much handles about every single problem that you may experience.
Oil. Uh, it's also known as black seed, uh, black cumin. All right, so what does this do? Well, about everything. So um, first, I guess we could, should go over what it doesn't do, because that would probably be the, uh, uh, the, the easier list to write. Antiviral, anti-inflammatory, anti-anxiety, anti-aging, anti-diabetic, antimicrobial, I mean, antihistamine. The list goes on and on. Anti-nociceptive, that means anti-pain.
So black seed वाकई एक ऐसी चीज़ है जिसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं एंड साइंटिफिकली इसको बहुत बैकिंग है।
Have some roots um, in religion, and it has been said that the Prophet Muhammad stated that the black seeds are a cure for everything except death. So that's a pretty lofty statement. However, I will say by the end of this, I think we'll find that that's not that far from the truth.
तो ब्लैक सीड पर साइंटिफिक व्यू तो हमने देख लिया, लेकिन थोड़ा सा इस हदीस को और समझना भी ज़रूरी है। इस हदीस में यह नहीं बताया जा रहा है कि ब्लैक सीड में दुनिया की हर हर एक एक बीमारी का इलाज है, क्योंकि इस हदीस में अरबिक वर्ड कुल यूज हुआ है और ये अरबिक वर्ड कुल लिटरली हर चीज, एवरी सिंगल थिंग के लिए यूज किया जाए ऐसा जरूरी नहीं है। और ये वर्ड कुल दूसरी जगहों पर भी यूज हुआ है, जैसे कुरान में एंड अदर जगहों पर, जहां इसका मीनिंग हर हर चीज नहीं लिया जाएगा। यानी ये वर्ड कुल का मीनिंग हर हर बीमारी हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो कुल वर्ड को समझिए थोड़ा सा। कुरान में ही ये वर्ड कुल दूसरी जगहों पर आया है जहां इसका मायने लिटरली हर एक चीज के लिए नहीं लिए गए हैं। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। कुरान चैप्टर ट्वेंटी सेवन वर्स सिक्सटीन में आया है, सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ए लोगो, हमको पक्षियों की लैंग्वेज सिखाई गई और सब कुछ दिया गया। अब इस आयत में अरबिक वर्ड कुल ही आया है, तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को हर हर चीज़ दी गई थी जो एग्जिस्ट करती थी? वेल नो, इसका मतलब ये नहीं है कि उनको लिटरली एवरी सिंगल थिंग दी गई थी। इसका मतलब बस ये है कि उनको उनकी ज़रूरत की हर चीज़ दी गई थी। इसी वजह से ट्रांसलेटर्स ने वी नीड अलग से ट्रांसलेशन में ऐड किया है ताकि पता चले कि कुल वर्ड का मतलब लिटरली एवरी सिंगल थिंग नहीं होता है। सेकंड आयत कुरान चैप्टर 27 वर्स 23 में आता है, हुप हॉय बर्ड ने देखा कि एक औरत कुछ लोगों पर रूल कर रही है और उनके पास भी सब कुछ है, एवरीथिंग है। अब इस आयत में भी अरबिक वर्ड कुल ही आया है, तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि उस औरत के पास लिटरली एवरी सिंगल थिंग थी? ऑब्वियसली नो, ऐसा नहीं हो सकता कि उनके पास लिटरली हर एक चीज़ हो। तो इस वर्ड कुल का मतलब यहाँ पर है कि उनके पास उनकी ज़रूरत की तमाम चीज़ें थीं। तो कुरान चैप्टर 27 वर्स 16 में कहा गया है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को हर चीज़ दी गई थी। फिर कुरान चैप्टर 27 वर्स 23 में कहा गया है लेडी को हर चीज़ दी गई थी और दोनों के ही पास एक दूसरे के किंगडम्स नहीं थे। तो मीनिंग अरबिक वर्ड कुल का मतलब लिटरली हर एक चीज़ नहीं होता है। एक और एग्जाम्पल देता हूँ, कुरान चैप्टर 46 वर्स 25 में आता है, एक तेज़ हवा ने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया था अल्लाह के हुक्म से, सब कुछ, बस उनके खंडर ही दिखाई दे रहे थे। तो अरबिक वर्ड इसमें भी कुली आया है। अब यहाँ पर तो बता भी दिया गया कि उनके खंडर हो चुके घरों को छोड़ दिया गया था, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी इस कुल वर्ड का मतलब यहाँ ये नहीं होगा कि हवा ने पूरी दुनिया, चांद, सितारे सब कुछ ही तबाह कर दिया था। इस कुल वर्ड का मीनिंग यहाँ पर भी एवरी सिंगल थिंग नहीं लिया जाएगा। इसी वजह से कुल वर्ड के मीनिंग्स पर किताबें भी लिखी गई हैं। तो इन शॉर्ट इस हदीस में ये नहीं बताया गया है कि ब्लैक सीड लिटरली हर हर मर्ज की दवा है, क्योंकि अरबिक वर्ड कुल का मतलब लिटरली एवरी सिंगल थिंग ही लिया जाए ऐसा ज़रूरी नहीं है। हाँ, ब्लैक सीड में सैकड़ों बीमारियों की दवा है, जो बात आज हम साइंटिफिकली भी जानते हैं। काउंटलेस रिसर्च पेपर्स मौजूद हैं इसके बेनिफिट्स पर। दूसरी चीज़, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मेडिकल ट्रीटमेंट लेने का हुक्म दिया है, जिससे ये बात साबित होती है कि पुराने लोगों ने भी इस हदीस को ऐसे नहीं समझा था कि आपको किसी और दवाई की अब ज़रूरत ही नहीं है, सिर्फ ब्लैक सीड लेना काफ़ी हो जाएगा। एंड ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, जामिया तिरमिदी 2082 नंबर हदीस में आता है कि ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी लोगों का शहद से इलाज किया था। इससे हमें यह पता चला कि ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी लोगों को डिफरेंट डिफरेंट मेथड से ट्रीट किया है, उनका इलाज डिफरेंट डिफरेंट मेथड से किया है। एंड ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपिंग्स का इलाज भी रेकमेंड किया है। तो क्लियरली ब्लैक सीड को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे रेकमेंड नहीं किया था कि आपको अब किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है सिवाय ब्लैक सीड के। जिस तरह से आजकल ये जोकर्स बिना स्टडी करे, बिना अरबिक समझे ये सवाल करते हैं, उस तरीके से रसूलुल्लाह ने ब्लैक सीड को रेकमेंड नहीं किया था। हाँ, ब्लैक सीड के सैकड़ों बेनिफिट्स साइंटिफिकली साबित हैं और इसके इतने बेनिफिट्स हैं जितने शायद ही किसी और चीज़ के बेनिफिट्स मौजूद हों। तो हज़ारों इंग्रेडिएंट्स में से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इस एक कलौंजी को ही कंफर्मेशन दी। तो ये भी एक सोचने वाली बात है कि रसूलुल्लाह को उस टाइम ये बात कैसे पता चली।